हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sports With Ravishh. मैं हूं आपके साथ रवीश बिष्ट और आज हम बात करेंगे कि chairman of selector Chetan Sharma को क्यों आया गुस्सा और आखिर किस सवाल पर नाराज हो गए chairman of selector Chetan Sharma. इसके बारे में दोस्तों आपसे डिटेल से बात करूंगा, लेकिन आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। इसके अलावा एक और खास बात, मेरा टेलीग्राम चैनल भी है Sports With Ravishh, उसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। रवीश बिष्ट वन के नाम से मेरी इंस्टाग्राम आईडी है और रैप्स टेन के नाम से दोस्तों मेरा ट्विटर अकाउंट, वहां पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए गाइस बात करते हैं chairman of selector Chetan Sharma की। जैसा कि आप जानते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज और टेस्ट मैच की टीम का अनाउंसमेंट करने के लिए chairman of selector Chetan Sharma virtual press conference के जरिए हाजिर हुए थे और इसी दौरान उन्होंने अनाउंसमेंट भी किया कि रोहित शर्मा टेस्ट मैचेस में भी अब टीम इंडिया के कैप्टन होंगे और वाइस कैप्टन होंगे जसप्रीत बुमराह। वहीं Chetan Sharma ने यह भी बताया कि विराट कोहली और ऋषभ पंत श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचेस की टी ट्वेंटी सीरीज में अवेलेबल नहीं होंगे, लेकिन वो टेस्ट मैच की स्क्वाड में टीम के साथ जुड़ जाएंगे। वहीं रविचंद्रन अश्विन के बारे में chairman of selector Chetan Sharma ने बताया कि Ravichandran Ashwin subject to fitness है, अगर वो फिट होते हैं तो फिर वो टेस्ट टीम के साथ जुड़ सकते हैं। इसी दौरान दोस्तों उनसे Hardik Pandya को लेकर भी सवाल पूछा गया था कि Hardik Pandya का स्टेटस क्या है, तो chairman of selector Chetan Sharma ने कहा कि Hardik Pandya से अगर आपको पूछना है तो आप खुद ही पूछ लीजिए कि उनका स्टेटस क्या है या वो रणजी ट्रॉफी मैचेस में क्यों नहीं खेल रहे हैं, तो इसका जवाब Hardik Pandya ही दे सकते हैं, तो Hardik Pandya से ही पूछ लिया जाए। यहां तक तो दोस्तों बिल्कुल ठीक चल रहा था, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में एक पत्रकार ने Chetan Sharma जी से यह सवाल पूछ लिया कि Hardik Pandya अभी तो फिटनेस के इशू की वजह से टीम से बाहर चल रहे हैं, लेकिन जैसे ही आईपीएल शुरू होगा तो वो टीम में आईपीएल की टीम से खेलने लग जाएंगे और उसके बाद आईपीएल खत्म होते ही वो भारतीय क्रिकेट टीम में भी शामिल हो जाएंगे। इस बात से Chetan Sharma काफी नाराज हो गए और उन्होंने कहा कि कौन टीम में सेलेक्ट होगा और कौन टीम में सेलेक्ट नहीं होगा ये आप हमें मत बताइए, कौन टीम में सेलेक्ट होगा ये चेयरमैन, ये सेलेक्टर्स और साथ ही साथ वो डिसाइड करेंगे कि किसको टीम में लेना है किसको टीम में नहीं लेना है, ये आपका कंसर्न नहीं है। Chetan Sharma ने साफ तौर पर कहा कि वो जहां पे बैठे हुए हैं उनके साथ चार और सेलेक्टर्स भी शामिल हैं और ये पांच लोग मिलकर ही टीम का सिलेक्शन करते हैं, तो आप हमें मत बताइए कि किसका सिलेक्शन कब होगा और किसका सिलेक्शन नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों पत्रकार ने उनसे फिर से सवाल पूछा और उनसे यह बोलने की कोशिश की कि Hardik Pandya क्योंकि अभी नहीं खेल रहे हैं लेकिन आईपीएल में खेलने के बाद वो टीम में आ जाएंगे ऐसा उन्हें लगता है और ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, ऐसा पत्रकार ने उनसे सवाल उठाया। तो chairman of selector Chetan Sharma नाराज हो गए और उन्होंने कहा कि ये मुद्दा आप छोड़ दीजिए, सिलेक्शन कमेटी ये डिसाइड करेगी कि किसको टीम में सेलेक्ट करना है और किसको टीम में सेलेक्ट नहीं करना है। जैसा कि उन्होंने कहा कि वो क्यों नहीं खेल रहे हैं, तो आपके पास भी Hardik Pandya का नंबर होगा, आप उनसे जाके पूछ लीजिए। और साथ ही साथ Chetan Sharma ने यह भी कहा कि Hardik Pandya एक बहुत ही वैल्यूएबल प्लेयर हैं, हमें उनको बैक करना चाहिए, हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि Hardik Pandya ने इंडियन क्रिकेट के लिए क्या किया है, तो ये सारी बातें हमें याद रखनी चाहिए। इसके बाद Chetan Sharma ने कहा कि अब आगे के सवाल की तरफ बढ़ा जाए। साफ तौर पर दोस्तों ये बात तो हम जानते हैं कि Hardik Pandya का सिलेक्शन वर्ल्ड कप में हुआ था, उसके बाद से वो गायब हैं, फिटनेस को लेकर उनके बड़े सारे इश्यूज हैं और ये बात भी साफ है कि वो आईपीएल में जरूर अपनी टीम से खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन क्या वो उसके बाद टीम इंडिया में जगह बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे ये तो उनकी परफॉर्मेंस पर ही डिपेंड करेगा। और यही कहना था chairman of selector Chetan Sharma का भी। आपका क्या कहना दोस्तों, कमेंट सेक्शन पर जाकर कमेंट जरूर करें।